जब चरपटीनाथ ने किया इंद्र, विष्णु और शिवसे युद्ध। नाथ संप्रदाय का एक व्यक्ति भारत के सबसे बड़े राज्य का मुख्यमंत्री बन गया है, पर फिर भी बहुत सारे लोगों को आज भी नाथ संप्रदाय के बारे में पता नहीं है। आज तक हमने आपको बहुत सी पौराणिक कथाएं सुनाई है और आज हम आपको नाथ संप्रदाय की एक अद्भुत जो शौर्य, निडर, पराक्रम की कथा बताने जाने वाले हैं। कथा का स्रोत नवनाथ भक्तिसार है। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Kathan dharmache इस यूट्यूब चैनल में। चरपटीनाथ के ऋषि पीपलायन का कलयुग का अवतार माना जाता है, जो खुद भगवान कृष्ण के अवतार थे। साथ ही चरपटीनाथ नवनाथ संप्रदाय के प्रमुख नौ नाथ में से एक थे। एक बार चरपटीनाथ अपने बाल्यावस्था में भगवान विष्णु, भगवान शिव और इंद्र और उनकी बड़ी सेना को अकेले ही युद्ध में पराजित किया था। बालक चरपटीनाथ ने भगवान दत्त से नाथ संप्रदाय की दीक्षा ली थी और उन्होंने अपनी भक्ति से भगवान शिव को भी प्रसन्न कर लिया था। अपनी गहन लगन और आत्मशक्ति से उन्होंने चौदह विद्याएं चौसठ कलाएं प्राप्त कर ली थी। नाथ संप्रदाय से उन्हें शबरी विद्या का भी ज्ञान मिल गया था। शबरी विद्या ऐसी विद्या थी जो सिर्फ और सिर्फ नाथ संप्रदाय की थी और ये विद्या नाथ संप्रदाय के अलावा किसी भी देव, दैत्य, यक्ष या किन्नर को हासिल नहीं थी। देवराज इंद्र द्वारा नारद का अपमान। कहानी की शुरुआत तब होती है, एक बार महर्षि नारद स्वर्गलोक देवराज इंद्र से भेंट करने जाते हैं, पर सत्ता में चूर देवराज इंद्र महर्षि नारद की बात तक नहीं सुनता और साथ ही उन्हें अपमानित कर देता है। अपमानित होकर नारद मुनि चरपटीनाथ के पास आते हैं। महर्षि नारद एक तरह से चरपटीनाथ के गुरु थे, क्योंकि उन्होंने चरपटीनाथ को अपने भ्रमण कला सिखाई थी, जिसमें क्षणों में तीनों लोकों का भ्रमण करना भी शामिल था। अपने गुरु का एक तरह का अपमान देख नाथ को क्रोध आ जाता है। चरपटीनाथ की स्वर्ग पर चढ़ाई। चरपटीनाथ महर्षि नारद को लेकर स्वर्ग में जाते हैं। स्वर्ग में पहुंचने पर वे विश्राम करने हेतु देवराज इंद्र की वाटिका नंदनवन में रुकते हैं। एक तरह से नंदनवन देवराज इंद्र का पर्सनल गार्डन था और वहां जाने की इजाजत सिर्फ देवराज इंद्र ही दे सकते थे। चरपटीनाथ और नारद को वहां देख वन के रक्षकों ने उन पर हमला कर दिया। तब चरपटीनाथ उन रक्षकों से युद्ध करने लगते हैं। युद्ध में वन रक्षक हार जाते हैं और वे भागकर इंद्र को सब बता देते हैं। तब इंद्र अपनी सेना को युद्ध करने के लिए भेज देता है। इंद्र की देवसेना को चरपटीनाथ के ऊपर युद्ध चढ़ाई करती है, पर बालक चरपटीनाथ देवसेना को बुरी तरह हराकर बंदी बना लेते हैं। इंद्र को अब एहसास होता है कि वो उस बालक का बाल तक बांका नहीं कर सकते हैं।
विष्णु, शिव और चरपटीनाथ युद्ध। इंद्र हमेशा की तरह भगवान शिव और भगवान विष्णु की शरण में जाते हैं। स्वर्ग पर किसी ने आक्रमण किया है जानकर भगवान शिव और विष्णु इंद्र को मदद का वचन देते हैं। भगवान विष्णु और उनकी नारायणी सेना तथा भगवान शिव और उनके गण इंद्र के साथ नंदनवन की तरफ युद्ध के हेतु चल देते हैं। इतनी बड़ी सेना को अपने तरफ आता देख चरपटीनाथ शाबरी विद्या के वज्रास्त्र का प्रयोग कर अपने शरीर को वज्र सा अभेद्य बना लेते हैं। नारायणी सेना और शिव जी के गण हजारों अस्त्रों से चरपटीनाथ पर आक्रमण कर देते हैं, पर वज्र सा शरीर होने के कारण उन्हें खरोंच तक नहीं आती। तब भगवान विष्णु सुदर्शन चक्र का प्रयोग करते हैं। तब चरपटीनाथ शाबरी विद्या से और एक अस्त्र मोहिनी अस्त्र का प्रयोग कर सुदर्शन चक्र को मोहित कर आसमान में ही स्थिर कर देते हैं। ये देख इंद्र ब्रह्मास्त्र को अपने धनुष पर चढ़ा लेता है। इससे पहले कि वो ब्रह्मास्त्र चला दे, चरपटीनाथ वाताकर्षण अस्त्र का प्रयोग कर देते हैं। वाताकर्षण अस्त्र के कारण भगवान शिव, भगवान विष्णु और इंद्र मूर्छित होकर गिर जाते हैं। यह सब देखकर ब्रह्मादेव वहां आ जाते हैं और चरपटीनाथ से विनती करते हैं कि वाताकर्षण अस्त्र को हटाकर सभी को पहले जैसा कर दे। चरपटीनाथ अपना अस्त्र वापस लेते हैं तो सभी पूर्व स्थिति पर आ जाते हैं। इंद्र को अपनी गलती माननी पड़ती है और वो महर्षि नारद से क्षमा मांग लेता है। हमारे पौराणिक कथाएं सिर्फ कथाएं नहीं है, वे दर्शन शास्त्र या नैतिकता के काफी पाठ पढ़ाती है। चाहे सत्य की ओर से सिर्फ एक बच्चा ही क्यों ना खड़ा हो और उसके खिलाफ अगर भगवान भी हो तो अंत में विजय बच्चे के ही होगी।